हेलो फ्रेंड्स, मैं Sumit Grewal और आप सभी का स्वागत है YouTube channel GS by Sumit Grewal में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं INDIAN NATIONAL CONGRESS। क्या? INDIAN NATIONAL CONGRESS। जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसके बाद में बहुत सारी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बनी, खासकर एटीन सेवेंटीज़ में और एटीन एटीज़ में। तो इनमें से कुछ प्रमुख के नाम है, वो थी पूना सार्वजनिक सभा, इंडियन एसोसिएशन और मद्रास महाजन सभा और Bombay प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। जो ये सभी एसोसिएशन शुरू तो हुई थी एज ए नेशनल ऑर्गेनाइजेशन के रूप में, लेकिन ये सभी अपने आसपास के लोकल इश्यूज में फंस कर रह गई थी। जैसे जो लोग आते अपनी नॉर्मल परेशानियों को लेकर आते थे, ये उन्हीं को सुलझाने में रह गई थी। और वहीं दूसरी तरफ जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो ऐसे ऐसे लोग पास कर रही थी जिससे उनका डिक्टेटर एटीट्यूड साफ झलक रहा था। तो इससे देश में गुस्सा भी बढ़ रहा था और तब ये रियलाइज़ हुआ कि, कि देश को ऐसी पार्टी की ज़रूरत है जो किसी एक रीजन की नहीं बल्कि पूरे इंडिया की बात करे। तब स्थापना होती है आईएनसी की, यानी INDIAN NATIONAL CONGRESS। इसकी स्थापना हुई 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। इसकी स्थापना किसने की थी? ए ओ Hume ने। ए ओ Hume यह स्कॉटलैंड का निवासी था, स्कॉटलैंड का निवासी था और यह रिटायर्ड सिविल सर्वेंट ऑफिसर था, ब्रिटिश का रिटायर्ड सिविल सर्वेंट ऑफिसर था। तो ए ओ Hume ने INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना की थी। पहले इसका नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, INDIAN NATIONAL UNION। क्या नाम था? INDIAN NATIONAL UNION। तो अठारह सौ पिचासी में इसको कांग्रेस नाम दिया दादा भाई नौरोजी ने। किसने दिया? दादा भाई नौरोजी ने। तो अब बात आती है आईएनसी की स्थापना कहाँ हुई? मुंबई। मुंबई के Gokuldas Tejpal संस्कृत कॉलेज में। गोकुल Gokuldas Tejpal Sanskrit College में INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना हुई। इसकी स्थापना होनी थी पूना में। जो ए ओ Hume थे, इन्होंने बोला कि जितने भी जो एडुकेटेड पर्सन है वो सभी पूना में इकट्ठे हों, लेकिन वहाँ पर उस समय प्लेग फैला होता है, तो इसलिए इसका पहला अधिवेशन कहाँ होता है? मुंबई में। तो अठारह में कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ होता है? मुंबई। चलो अब स्टार्टिंग से सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स देखते हैं। तो इसका पहला अधिवेशन हुआ मुंबई में, मुंबई, जिसकी अध्यक्षता किसने की? डब्ल्यू सी बनर्जी ने, Womesh Chunder Bonnerjee. इस अधिवेशन में कुल बहत्तर सदस्य आए और इनमें से हरियाणा से कौन गए थे? राय बहादुर लाला मुरलीधर, राय बहादुर लाला मुरलीधर। इसमें महासचिव कौन थे? ए ओ Hume. तो यहाँ पर ए ओ Hume ने बताया कि हम यहाँ पर क्यों इकट्ठे हुए हैं और हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है या फिर आईएनसी का क्या ऑब्जेक्टिव रहेगा। तो इसमें INDIAN NATIONAL CONGRESS के काम करने के रूल बनाए गए, जैसे कि हर साल के आखिर में एक कांग्रेस का सेशन होगा और जो दिसंबर के आखिरी तीन दिनों में हुआ करेगा, और हर सेशन में डिलीजेंस वोटिंग्स के बेस पर इस सेशन का प्रेसिडेंट चुना जाएगा। वोटिंग के बेस पर प्रेसिडेंट चुना जाएगा और हर सेशन में नेशनल कांग्रेस इश्यूज पर ही डिस्कशन करेगी। जो इश्यूज हैं कांग्रेस उन पर ही डिस्कशन करेगी और एंड में डिस्कशन के बेसिस पर कुछ रेजोल्यूशन पास किए जाएँगे। यानी डिस्कशन किए हुए इश्यूज पर कांग्रेस क्या करने वाली है ये डिसाइड होगा और नेक्स्ट सेशन तक कांग्रेस उस रेजोल्यूशन पर काम करेगी और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उससे अपनी बात मनवाने की कोशिश करेगी। इस प्रथम अधिवेशन में जो बहत्तर सदस्यों ने हिस्सा लिया था उनमें मोस्टली कौन थे? लॉयर थे और एक भी महिला सदस्य ने हिस्सा नहीं लिया था। अब हम बात करते हैं इसके सेकंड सेशन की। सेकंड सेशन हुआ अठारह सौ छियासी में, कहाँ पर? कोलकाता में। इसकी अध्यक्षता किसने की? दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने।
तो इसमें 436 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। कितने? 436 प्रतिनिधियों ने इस सेकंड अधिवेशन में हिस्सा लिया था। जो दादा भाई नौरोजी हैं, इनको grand old man of India कहा जाता है और ये हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले पहले भारतीय हैं। कहाँ बैठने वाले? हाउस ऑफ कॉमन में बैठने वाले। फिर हम बात करते हैं इसके थर्ड अधिवेशन की। थर्ड में क्या हुआ था? ये हुआ अठारह सौ सतासी में मद्रास में। इसकी अध्यक्षता किसने की? बदरुद्दीन बदरुद्दीन तैयब जी ने। अठारह सौ सतासी में मद्रास बदरुद्दीन तैयब जी ने। ये कौन थे? पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। फिर इसका फोर्थ अधिवेशन हुआ अठारह सौ अट्ठासी इलाहाबाद में। अठारह सौ अट्ठासी इलाहाबाद। इसकी अध्यक्षता किसने की? जॉर्ज यूले ने। जॉर्ज यूले ने। ये पहले अंग्रेज अध्यक्ष रहे हैं, पहले अंग्रेज अध्यक्ष। और 1888 में हरियाणा से कौन गए थे? हिसार से लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय। फिर 1888 के बाद हम इम्पोर्टेंट पढ़ेंगे सिर्फ। अठारह सौ छियानवे में हुआ था, अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में। इसकी अध्यक्षता किसने की? रहीमतुल्ला सयानी ने। रहीमतुल्ला सयानी। इस अधिवेशन में एक इम्पोर्टेंट चीज़ हुई थी, वो क्या था? राष्ट्रीय गीत गाया गया था। राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम। वंदे मातरम। इसकी गाने की अवधि कितनी है? पैंसठ सेकंड, एक मिनट पाँच सेकंड। वंदे मातरम को लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने, बंकिम चंद्र चटर्जी ने। और ये कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ से, आनंद मठ से। फिर इसके बाद में हुआ था 1905 का सेशन। ये हुआ था बनारस में। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु होते थे और इनके राजनीतिक गुरु थे एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे। तो 1905 वाले सेशन में क्या हुआ था? बंगाल का विभाजन हुआ था और बंगाल का विभाजन हुआ तो जो लॉर्ड कर्जन थे उस समय उनके शासन की निंदा की गई थी और इसी सेशन में पहली बार स्वदेशी की मांग उठाई गई थी। किसकी मांग उठाई गई थी? स्वदेशी की मांग उठाई थी। फिर 1906 का सेशन होता है, उस वो कलकत्ता में होता है। उसकी अध्यक्षता किसने की? दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी। और इस अधिवेशन में क्या होता है? पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग होता है। 1900 जो पाँच का हुआ था उसमें स्वदेशी का हुआ था और 1906 में पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग होता है। फिर इसके बाद में 1907 में सूरत का अधिवेशन होता है। इसकी अध्यक्षता करते हैं रास बिहारी घोष। रास बिहारी घोष। 1907 के अधिवेशन में क्या होता है? कांग्रेस का पहला विभाजन 1907 में होता है, यानी कांग्रेस दो गुटों में बट जाती है, एक नरम दल और दूसरा गरम दल। कांग्रेस दो गुटों में बट गई, नरम दल गरम दल 1907 के सूरत अधिवेशन में। जो ये अधिवेशन था 1907 का, ये होना तो था पूना पूना में, और पूना किसकी जन्मस्थली है? बाल गंगाधर तिलक जी की जन्मस्थली है। और बाल जो बाल गंगाधर तिलक जी हुए हैं ये गरम दल के नेता थे, और जो नरम दल वाले थे वो अपना प्रेसिडेंट किसको बनाना चाहते थे? रास बिहारी घोष को। और गरम दल वाले बाल गंगाधर तिलक को बनाना चाहते थे। इसलिए 1907 में नरम कांग्रेस में फूट पड़ गई, नरम दल और गरम दल, और अध्यक्ष कौन बनते हैं? रास बिहारी घोष। फिर उन इसके बाद में 1911 में अधिवेशन हुआ कलकत्ता में। इसकी अध्यक्षता किसने की? बिशन नारायण धर ने। बिशन नारायण धर। इसमें क्या होता है? राष्ट्रीय गान गाया जाता है। राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गान है जन गण मन।
इसके गाने का टाइम पीरियड है बावन सेकंड और मिनिमम पूछ लिया जाए तो बीस सेकंड। जो राष्ट्रीय गान है और राष्ट्रीय गीत है, इन दोनों को दर्जा कब मिला था? 24 जनवरी 1950 को। जो राष्ट्रीय जनगण मन है और वंदे मातरम है, इनको राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत का दर्जा मिला 24 जनवरी 1950 को। राष्ट्रीय गान को किसने गाया? रविंद्रनाथ टैगोर ने। फिर फिर इसके बाद में होता है 1916 में लखनऊ में। लखनऊ वाले सेशन की अध्यक्षता किसने की? अंबिका चरण मजूमदार ने। अंबिका चरण मजूमदार ने। इसमें कांग्रेस का मिलन हो जाता है, यानी जो गरम दल थे, नरम दल 1907 में जो बटे थे, उनका मिलन हो जाता है और इनके साथ एक और मिल जाती है, कौन सी? मुस्लिम लीग। अब ये बहुत बड़ी गलती हो जाती है कि मुस्लिम लीग की इन्होंने एक मांग मान ली थी। इन मुस्लिम लीग के साथ इन्होंने समझौता किया कि वो अलग से चुनाव लड़ेंगे और आगे चलकर यही बात पाकिस्तान को जन्म देती है। जो 1916 में हुआ लखनऊ में और इसकी अध्यक्षता की अंबिका चरण मजूमदार ने। और जो कांग्रेस एक हुई थी, यानी गरम दल और नरम दल एक हुए थे, ये एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक के प्रयासों से एक हुए थे। फिर इसके बाद में 1917 में होता है कलकत्ता में। इसकी अध्यक्षता की एनी बेसेंट ने। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी, पहली महिला अध्यक्ष, और ये जेल से बनी पहली महिला अध्यक्ष थी। ये जेल में क्यों थी? क्योंकि इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी और इसी कारण अंग्रेज़ों ने इसको जेल में डाल दिया था और भारतीय जो भारतीय थे उनको लगा कि ये हमारी वजह से जेल में गई हैं, इसलिए इन्होंने अगले सेशन का अध्यक्ष किसको चुना? एनी बेसेंट को। जो एनी बेसेंट हैं ये आयरलैंड की निवासी थी।
फिर इसके बाद में 1918 में बम्बई में होता है और बम्बई इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? हसन इमाम। हसन इमाम। इसमें कांग्रेस का दूसरा विभाजन हो जाता है, कांग्रेस का दूसरा विभाजन। फिर इसके बाद में 1920 में अधिवेशन होता है कहाँ पर? कलकत्ता में। इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? विजय राघवाचार्य। फिर इसके बाद में एक स्पेशल अधिवेशन होता है 1920 में नागपुर में। 1920 में नागपुर में। इसकी अध्यक्षता करते हैं लाला लाजपत राय जी। लाला लाजपत राय। इसमें क्या होता है, जो असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव पारित होता है और महात्मा गांधी को अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। फिर इसके बाद में 1924 में बेलगांव में होता है। बेलगांव ये है कर्नाटक में। इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? महात्मा गांधी। और ये एकमात्र ऐसा आंदोलन है जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। फिर 1925 में जो एसोसिएशन होता है वो कहाँ होता है? कानपुर में। और इसकी अध्यक्षता कौन करती हैं? सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू। ये भारत की पहली महिला अध्यक्ष होती हैं, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष। कांग्रेस की पहली अध्यक्ष पूछी, पहली महिला अध्यक्ष पूछी जाए तो वो थी एनी बेसेंट। एनी बेसेंट थी। और पहली भारतीय महिला पूछी जाए तो सरोजनी नायडू। फिर इसके बाद में होता है उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में। लाहौर के अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस अधिवेशन में एक इम्पोर्टेंट बात होती है, वो थी पूर्ण स्वराज्य की मांग उठती है। पूर्ण स्वराज्य की मांग, स्वदेशी की मांग उठी थी 1905 वाले अधिवेशन में और स्वराज्य की मांग उठी थी 1906 वाले अधिवेशन में और पूर्ण स्वराज्य की मांग उठी उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। और इस अधिवेशन में एक और इम्पोर्टेंट बात हुई, वो थी 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पहली बार रावी नदी के तट पर, रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया गया।
उन्नीस सौ उनतीस में रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया गया। फिर इसके बाद में अधिवेशन होता है 1931 में कराची का अधिवेशन। इसकी अध्यक्षता की सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। किसने की? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग उठाई गई। इस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग उठाई गई। 1931 के कराची अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग उठाई गई। फिर इसके बाद में हुआ 1933 में कलकत्ता में। 1933 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? नलिनी सेन गुप्ता। ये तीसरी महिला अध्यक्ष थी जिसने INDIAN NATIONAL CONGRESS के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। थर्ड वुमेन, ठीक है। पहली थी एनी बेसेंट, दूसरी थी सरोजनी नायडू और तीसरी थी नलिनी सेन गुप्ता। फिर इसके बाद में उन्नीस सौ सैंतीस में होता है फैजपुर का अधिवेशन। फैजपुर, इसकी अध्यक्षता किसने की? पंडित नेहरू ने। और यह गाँव में आयोजित प्रथम अधिवेशन था। ऐसा अधिवेशन था जो पहली बार गाँव में आयोजित हुआ था। फिर इसके बाद में अधिवेशन हुआ 1938 में। इसकी अध्यक्षता किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। और ये कहाँ हुआ था? हरिपुरा में। हरिपुरा, हरिपुरा में हुआ 1938 में। अध्यक्षता किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। और इसके बाद में उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ त्रिपुरी में। इसकी अध्यक्षता भी किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। इन दोनों अधिवेशन की अध्यक्षता की सुभाष चंद्र बोस ने। उन्नीस सौ उनतालीस में एक पार्टी की स्थापना करते हैं Subhash Chandra Bose, forward bloc. Forward bloc, forward bloc की स्थापना करते हैं सुभाष चंद्र बोस। और उन्नीस सौ उनतालीस का जो अधिवेशन हुआ था इसमें इलेक्शन हुए और जो सुभाष चंद्र बोस के अपोजिट कौन खड़े थे? पट्टाभि सीतारमैया। और पट्टाभि सीतारमैया के लिए वोट मांग रहे थे महात्मा गांधी। इसमें पट्टाभि सीतारमैया हार जाते हैं। तब महात्मा गांधी कहते हैं कि ये मेरी हार है और मैं कांग्रेस से इस्तीफा दे रहा हूँ। तब जो सुभाष चंद्र बोस जी हैं वो कहते हैं कि आपको अभी, कांग्रेस को अभी आपकी ज़रूरत है, इसलिए मैं इस्तीफा देता हूँ। और उन्नीस सौ उनतालीस में इन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया और इस्तीफा देने के बाद अध्यक्ष कौन बनते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बनते हैं। फिर इसके बाद में अधिवेशन होता है 1940 से लेकर 1946 तक। इस टाइम पीरियड के दौरान ये होता है रामगढ़ में और अध्यक्ष रहते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। क्योंकि इस समय सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो इसलिए अध्यक्ष कौन रहते हैं? एक ही अध्यक्ष रहते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इनके बारे में ये सबसे युवा अध्यक्ष थे, सबसे युवा अध्यक्ष थे कौन? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और सबसे ज़्यादा समय तक कौन रहे थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और अंग्रेज़ों भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित हुआ था इसी के अधिवेशन के समय में। फिर इसके बाद में होता है 1946 में मेरठ में। इसकी अध्यक्षता करते हैं J B Kripalani, J B Kripalani. ये पूछ लिया जाए विभाजन के समय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? जे बी कृपलानी ने। फिर उन्नीस में होता है दिल्ली में। इसकी अध्यक्षता करते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। फिर 1950 में नासिक में होता है और नासिक के अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं पुरुषोत्तम दास टंडन, पुरुषोत्तम दास टंडन। यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, जब भारत आज़ाद हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। और जब भारत का संविधान लागू हुआ उस समय अध्यक्ष थे पुरुषोत्तम दास टंडन, ठीक है। और फिर जब भारत आज़ाद हुआ उसमें इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? क्लीमेंट एटली। कौन थे? क्लीमेंट एटली। और जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई अठारह में, उस समय भारत के वायसराय कौन थे? Lord Dufferin, Lord Dufferin. इनका कार्यकाल है अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अठासी।
कांग्रेस को लेकर अलग अलग लोगों के अलग अलग मत थे। जैसे कि लॉर्ड डफरिन ने कहा था कि कांग्रेस केवल सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। क्या कहा था? कांग्रेस केवल अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। फिर लॉर्ड कर्जन थे, उन्होंने कहा कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है। क्या कहा? कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है। फिर जो अरविंद घोष थे, अरविंद घोष ये गरम दल के नेता हुए हैं, इन्होंने कहा कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है। क्या कहा? कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं, पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं। फिर बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा कांग्रेस भीख मंगों का समूह है, भीख मंगों का समूह है। तो ये अलग अलग स्टेटमेंट्स अलग अलग विद्वानों ने दी है। तो ये थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। और इसके बाद हम अपना टॉपिक रखेंगे गवर्नर जनरल का। तो आप सभी कमेंट करके बताना आज की क्लास आपको कैसी लगी। Thank you.